हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, मैं मनीष। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम शुरुआत करेंगे EVs का सॉल्यूशन, जो कि आया था हमारा utet Uttarakhand TET 2020, जिसका पेपर हुआ था 24 मार्च 2021 को, ठीक है। और EVs आता है पेपर नंबर वन में, utet 2020 में आया था जो, ठीक है। पेपर हुआ है 24 मार्च 2021 को, हम उसका ही देखने जा रहे हैं सॉल्यूशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फिर पहला क्वेश्चन है हमारा, पर्यावरण अध्ययन में एक अच्छे दत्त कार्य का मुख्य लक्ष्य क्या होना चाहिए? ठीक है, आपको बताया है मुख्य लक्ष्य जो हमारा होना चाहिए, प्रभावी अधिगम के लिए पाठ को दोहराना, समय को बेहतर उपयोग सुनिश्चित करना, विद्यार्थियों के अनुशासन बनाए रखना या फिर अधिगम विस्तार के अवसर उपलब्ध कराना। तो मुख्य लक्ष्य ये होता है कि हम जो बच्चों को पढ़ा रहे हैं उनकी लर्निंग क्या होनी चाहिए, डाइवर्सिफाइड हो, ऐसे उनको अवसर प्रोवाइड करने चाहिए या फिर ऐसे अवसर उपलब्ध कराने चाहिए जिससे उनकी लर्निंग क्या हो, डाइवर्सिफाइड हो, या फिर उनके अधिगम का क्या हो, विस्तार हो। तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा, मौसम का महत्वपूर्ण तत्व जो भारत में कृषि को प्रभावित करता है। तो कृषि को जो भी प्रभावित करेगा वो क्या होगा हमारा, रेनफॉल या फिर वर्षा या रेन, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर डी, ये क्या है, करेक्ट आंसर। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा हुआ है माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है। तो यार देखो, इसमें आप दो ही ऑप्शन में कंफ्यूज हो गए, बी और डी में। बी है चीन, डी है नेपाल। तो जो माउंट एवरेस्ट है वो तो है भैया नेपाल में, ठीक है। बाकी आप बात करेंगे किसकी, जो हमारा चाइना में है। चाइना में क्या है, चाइना में है M O U N T, Mount Kailash, K A I L A S H, Mount Kailash है हमारा चीन या चाइना में, और नेपाल में क्या है हमारा माउंट एवरेस्ट। अगला क्वेश्चन हमारा, भूकंप के लिए उत्तरदायी पृथ्वी की प्लेटें पाई जाती हैं, तो कहाँ मिलती हैं भाई, भू परपट्टी में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की, और अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है पेट्रोल और डीजल जैसे ईंधनों का अपूर्ण दहन देता है, क्या देता है, कार्बन मोनोऑक्साइड। जब भी पेट्रोल और डीजल जो ईंधन है ये अपूर्ण दहन होगा तो उसमें से गैस क्या निकलेगी, कार्बन मोनोऑक्साइड। अपूर्ण दहन का मतलब जब इनको प्रॉपर अमाउंट में ऑक्सीजन नहीं मिलेगा इनके जलने के लिए, ठीक है। अगला है मिनीमाता रोग ऐसी मछली खाने से होता है जिसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो यार देखो, इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो क्या होना चाहिए था, वो कैसे मतलब आप उस आंसर पे पहुंच सकते थे वो मैं आपको बताता हूँ। पहले आपको पता होना चाहिए था कि मिनीमाता रोग जो होता है वो पारे की वजह से होता है, या तो मतलब मरकरी की वजह से होता है, ठीक है। अब देखो आप कंफ्यूज होंगे ऑप्शन नंबर डी में, जो कि क्या है, उपरोक्त सभी। तो यार इसके लिए आपको ना क्वेश्चन को दोबारा पढ़ना चाहिए था। इसमें लिखा है ऐसी मछली खाने से होता है, ऐसी मछली मतलब आपको वो बताना है कि उस मछली में इन तीनों में से कौन सी चीज़ ज़्यादा होगी जिसके कारण आपको मिनीमाता रोग होगा। तो यार अगर आप ऐसे देखते तब भी आप ऑप्शन नंबर सी जो पारा है इसी ऑप्शन पर पहुँचते, ठीक है। तो इसका जो उपरोक्त सभी जिसने लगा रखा है उसका तो हो गया गलत, ठीक है, क्योंकि इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर सी पारा बिल्कुल सही होगा, क्योंकि मिनीमाता रोग जो होता है वो पारे की वजह से होता है जब पारा अधिक मात्रा में होता है, ठीक है, चाहे मछली में हो या पानी में हो या किसी में भी हो, ठीक है। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की और अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है प्रोजेक्ट रेड पांडा कब शुरू हुआ था? तो जो रेड पांडा शुरू हुआ था वो होता 96 में, जो कि ऑप्शन नंबर डी है 1996। ओजोन परत का अधिकतम ह्रास निम्न में से किस पर हुआ है? तो भैया देखो, जब भी आप या फिर जिससे भी आपने ओजोन टॉपिक पढ़ा होगा तो उसने आपको बताया होगा ओजोन जो डिप्लीशन हुआ है वो अभी तक हुआ है सबसे ज़्यादा कहाँ पे? एंटार्क्टिका के रीजन में, ठीक है, A N T A R T I C A, Antarctica के रीजन में। तो जो एंटार्क्टिका पड़ता है वो हमारा पड़ता है साउथ पोल पे, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या होगा? सी, दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। चलते हैं फिर अपने अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा गंभीर जल असंतुलन का कारण नहीं होगा? तो वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, दोष रहित जल संरचना। World wild life institute of India कहाँ पर है? तो ये कहाँ पे हमारा देहरादून में, जो कि क्या है ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में हम चलते हैं। अगले क्वेश्चन में लिखा है पंकज अपने छात्रों को यह सुझाव देता है कि ऐसे एक व्यक्ति पर्यावरण संरक्षण में सर्वोत्तम तरीके से योगदान दे सकता है, उसका सबसे अच्छा सुझाव होगा। सबसे अच्छा सुझाव क्या होगा कि वो क्या करें जब यात्रा के लिए सार्वजनिक परिवहन प्रणाली का उपयोग करें, ठीक है। तो ये होगा इसका बेस्ट आंसर था। इसका ऑप्शन नंबर डी भी आंसर हो सकता है, निजी वाहन के इंजन की नियमित रूप से जांच करें। लेकिन कोई मेरे से मेरा पर्सपेक्टिव पूछता है तो मैं ऑप्शन नंबर ए के लिए ही सजेस्ट करूंगा, ठीक है, या फिर इसका आंसर मेनली यही होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है मानवीय गतिविधियां जो पृथ्वी पर जलवायु परिवर्तन के लिए जिम्मेदार हैं वो कौन सी हैं? एरोसेल can का उपयोग, कृषि क्रियाकलाप, वनों को जलाना या फिर उपयुक्त सभी। तो जो जलवायु परिवर्तन के लिए होती है वो होती है उपयुक्त सभी, ऑप्शन जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है केचुआ किसान का मित्र माना जाता है, निम्न में से उसके लिए किन सही कारण चुने। मतलब केंचुआ जो है किसान का मित्र माना जाता है किन कारणों की वजह से। केंचुआ मृत पत्तियों और पौधों को खाता है और उनकी पातन मिट्टी को उर्वरा बनाती है, बिल्कुल सही है। केंचुआ खरपतवार खाते हैं और मुख्य फसल को बचाते हैं, तो नहीं है, ये गलत है। केंचुआ खरपतवार को नहीं खाता है। केंचुआ नीचे की खुदाई कर मिट्टी को नरम करते हैं, बिल्कुल सही है। अगला है केंचुए को खुदाई हवा और पानी मिट्टी में आसानी से पहुंच जाती है। मतलब केंचुए की जब खुदाई कर लेता है मिट्टी की, मतलब हटा देता है मिट्टी को ऊपर से या उसमें गड्ढा कर देता है, तो मिट्टी में पानी और हवा आसानी से पहुंच जाती है। तो हमारे ऑप्शन क्या हो गए, ए मतलब ऑप्शन नंबर वन, थ्री और फोर बिल्कुल करेक्ट होगा, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन बायोडीजल उत्पन्न करने के लिए जाना जाता है? तो बायोडीजल उत्पन्न करता है हमारा जटरोफा, जो कि क्या है ऑप्शन नंबर बी। मैं सोच रहा था इस साल ये पूछेंगी कि जटरोफा का जो प्लांट है या फिर जट्रोफा के प्लांट से कितना परसेंट हमको फ्यूल मिल जाता है, ठीक है। मैं सोच रहा था कि वो परसेंटेज पूछें तो मज़ा आता क्वेश्चन थोड़ा देखने में, लेकिन ये तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इन्होंने सीधा सीधा उठा के पूछ लिया है। खैर चलो कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह सवाल पूछने पर अगर एक महीने तक बिजली नहीं मिली तो हमारे जीवन कैसा प्रभावित होगा का उद्देश्य क्या है? तो इसमें मेरे सजेशन तो होगी, या मैं मानता हूँ कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, वो होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, छात्रों के कल्पनाशीलता और सोच कौशल को बढ़ावा देना। क्योंकि इसमें आप बच्चे से पूछ रहे हो ना कि अगर एक महीने तक बिजली नहीं आती है तो हमारा जीवन कैसे प्रभावित होगा, तो बच्चों में क्या होंगे, अलग अलग व्यूज़ होंगे, और बच्चा क्या देगा, उसकी कल्पना शक्ति या सोच शक्ति विकसित होगी, क्योंकि वो कल्पना करेगा ना कि अगर मान लो एक महीने तक बिजली नहीं आई तो अगर मान लो कोई वॉशिंग मशीन में कपड़े धोता है तो उसको हाथ से कपड़े धोने पड़ेंगे, या गर्मी का मौसम है और वो कूलर पंखा नहीं चला पाएगा, ठीक है। तो ऐसा क्या हो सकता है, वो अपनी उसकी कल्पना शक्ति को विकसित करेंगे बच्चे की, ठीक है, और सोच कौशल को भी क्या देंगे, बढ़ावा देंगे, बच्चा जो है अलग-अलग तरीके से सोच सकेगा, ठीक है। इसलिए मेरे हिसाब से ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। बाकी देखते हैं आयोग कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट मानता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन दोनों में पाए जाने वाला सामान्य तत्व है, मतलब ऐसा तत्व, ऐसा तत्व बताओ जो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट दोनों में मिले, ठीक है। अगर मान लो यही क्वेश्चन अगर एलटी साइंस में पूछा जाता तो जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है ऑप्शन नंबर डी में टिक करके आता, ठीक है। मतलब क्यों करके आता, क्योंकि मुझे हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि सल्फर कहाँ मिलता है, प्रोटीन में प्रेजेंट होता है, ठीक है। एलटी साइंस का अगर क्वेश्चन होता तो मेरे लिए ऑप्शन नंबर डी क्या होती, फर्स्ट प्रायोरिटी होती, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया है आपके utet में, तो यार देखो मैं utet में भी ऑप्शन नंबर डी के साथ ही जाना चाहूँगा, ठीक है, क्योंकि कार्बन प्रेजेंट होता है हाइड्रोजन में भी और कार्बन में भी प्रेजेंट होता है, लेकिन हाइड्रोजन के साथ कार्बन के साथ उसमें हाइड्रोजन भी प्रेजेंट होता है, ऑक्सीजन भी प्रेजेंट होता है और नाइट्रोजन भी प्रेजेंट हो सकता है। ये तो हो गई नॉर्मल बात, ठीक है, तो यार सबको पता है कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलता ही है। बचा क्लोरीन और सल्फर, तो मैं हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हूँ कि प्रोटीन में मिलता है सल्फर, लेकिन क्लोरीन तो ऑप्शन होगा ही नहीं, तो बचे क्या, बी सी और डी, तीन ऑप्शन। लेकिन मेरे पर्सनल ओपिनियन में मैं ऑप्शन डी के साथ जाऊंगा, ठीक है। अब देखते हैं आयोग क्या देता है, आयोग या तो सी देगा या बी देगा या डी देगा, ठीक है। तो मान लो जो बंदा ऐसा है ना कि मतलब इस क्वेश्चन को इंक्लूड करने के बाद उसके नब्बे क्वेश्चन, नब्बे क्वेश्चन सही हो रहे हैं, तो भैया वो इस क्वेश्चन को तो ना ही इंक्लूड करे अपने में, ठीक है, क्योंकि अगर बाद में आयोग कुछ और आंसर मान लेता है तो फिर हो सकता है वो उसको काफ़ी दुख हो उस समय, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल इंक्लूड मत करना अपने जो भी आप अपने अगर मार्क्स की कैलकुलेशन कर रहे हो तो। झूम खेती पाई जाती है तो यार देखो झूम खेती में पाई जाती है नॉर्थ ईस्ट के रीजन में, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्ट में है हमारा मेघालय, जो कि क्या है ऑप्शन नंबर सी, इसका होगा करेक्ट आंसर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है निम्न में से कौन सी पराबैंगनी किरण सबसे खतरनाक होती है? तो अल्ट्रावायलेट सी जो होती है सबसे खतरनाक होती है। अगले क्वेश्चन में है ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ है हमारा एम्स्टर्डम में, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है नदी के जल के प्रदूषण स्तर मापा जाता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, हर बार देखा हुआ है, आंसर आएगा बी ओ डी, ठीक है, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में हरित मफलर पुराने क्वेश्चन में मिला मिल जाएगा आपको, जब भी यहाँ से भी आपने पढ़ा होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। हरित मफलर हमारा संबंधित होता है ध्वनि प्रदूषण से, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा हमारा करेक्ट आंसर। इसमें क्या होता है, जो भी एरिया या फिर जहाँ पे अच्छी खासी अच्छी खासी मतलब नगर जिसे बोलते हैं ना कि मतलब वो एरिया जो जहाँ पे हाई डेंसिटी होती है लोगों की, मतलब लोग ज़्यादा रहते हैं और वहाँ पे शोर शराबा ज़्यादा होता हो, तो वहाँ पे क्या करते हैं जो नेशनल हाईवे या सड़क के किनारे पे पेड़ लगाते हैं, ठीक है। तो उसमें ये बोला जाता है कि जो पेड़ होते हैं वो साउंड को फ़िल्टर कर देते हैं, ठीक है, और साउंड जो होता है इस पॉल्यूशन जो होता है इससे कम हो जाता है, ठीक है। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का विषय वस्तु क्या था? तो वो था हमारी बायोडाइवर्सिटी, जिसे हम बोलते हैं जैव विविधता। अगला क्वेश्चन है हमारा वायु प्रदूषण प्रकरण पढ़ाने के लिए चार अलग अलग विज्ञान शिक्षक चार तरह की शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करते हैं। बिल्कुल सही है, करते होंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति सबसे ज़्यादा उचित है? तो सबसे ज़्यादा उचित वो पद्धति होती है जिसमें बच्चा खुद करके सीखता है, ठीक है, या फिर उसको हैंड ऑन एक्सपीरियंस मिलता है, या फिर कोई लेबोरेटरी काम करता है, या फिर कोई एक्सपेरिमेंट करता है। तो उसके हिसाब से हमारा जो होगा ऑप्शन वो क्या था, ऑप्शन नंबर सी क्या था इसका करेक्ट आंसर। अब ऑप्शन क्या था, विद्यालयों विद्यार्थियों से कहना कि वह दीपावली से पहले और बाद में वायु के नमूने इकट्ठे करें, मतलब क्या ले, सैंपल कलेक्शन करें और उसकी गुणवत्ता का अध्ययन करते हुए निष्कर्षों को सारणीकृत करें, मतलब एक टेबल बनाए जो भी उन्होंने सैम्पलिंग ली है उसके हिसाब से, ठीक है। तो सैम्पलिंग लेने में उन्हें क्या मिलेगा, हैंड ऑन एक्सपीरियंस। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है जीआईसी का विस्तृत रूप क्या होता है? तो वो क्या होता है हमारा भौगोलिक सूचना प्रणाली, option number A correct answer. अगला क्वेश्चन है मृत सागर। तो यार मृत सागर का मतलब होता है जिसमें सॉल्ट की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है, तो वो वाला ऑप्शन था हमारा ऑप्शन नंबर बी। ऐसा सागर जो सभी सागरों व महासागरों से ज़्यादा नमकीन हो, ठीक है, जो कि क्या है हमारा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं फिर अगले अगले क्वेश्चन की और अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है मीरा और दिव्या छोटी लड़कियां हैं, मीरा समोसे कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती है, जबकि दिव्या ऐसा भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी हो। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित बीमारी में से क्रमशः कौन सी बीमारी हो सकती है? तो यार देखो, मोटापा और एनीमिया, क्योंकि इसमें बोला है लौह तत्व की कमी से होता है एनीमिया, ठीक है, लेकिन वो क्या खाती है, मीरा क्या खाती है, समोसा, कटलेट और डबल रोटी, जो किस लिए बढ़ाता है, मोटापे को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन कोशिका को सुरक्षा में सहायता करता है? कोशिकाओं की सुरक्षा में सहायता करता है। तो ये फिर डाउट वाला क्वेश्चन है, इसमें ऑप्शन क्या हो सकता है, या तो ए होगा या तो सी होगा, ठीक है। अगर आप मेरे से बात करेंगे तो मैं ऑप्शन सी की तरफ जाना चाहूँगा, ठीक है, विटामिन ई की तरफ, ठीक है। अब देखते हैं आयोग सी बोलता है कि ए बोलता है, आंसर क्या बोलता है, ये उनकी जब ऑफिशियल आंसर की आएगी ये तो तभी डिक्लेयर होगा। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक के रूप में आप बच्चों को चिड़ियाघर ले जाने की योजना बनाते हैं, आप बच्चों को निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि करने की अनुमति नहीं देंगे? तो ये क्वेश्चन हमसे सी टेट में पूछा गया है एक या दो बार, ठीक है। तो हमारा, हमारा जो हम उनको किसी चीज़ की अनुमति नहीं देंगे वो देंगे चिड़ियाघर के जानवरों के लिए बहुत सारी खाने की सामग्री ले जाना, हम इसकी अनुमति नहीं देंगे बच्चों को, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की और अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है, प्राथमिक स्तर पर EVs पाठ्यक्रम में कविताओं और कहानियों की भूमिका होती है। तो कविता, कविताओं और कहानियों की भूमिका वो होती है, वो होती है किसी भी चीज़ को रुचिकर और मनोरंजक बनाना, ठीक है। मतलब कविता और कहानियाँ हम तभी बनाते हैं ताकि हम क्या है, हम उस, हम उस पाठ को रुचिकर और मनोरंजक बना सकें, जो कि क्या है, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक को बच्चों के दृष्टिकोण को स्वीकार करना और सम्मान देना चाहिए, अभिभावकों के विचार को स्वीकार करना एवं सम्मान देना चाहिए, विशेषतः प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए या फिर विशेषतः पुस्तकों और परीक्षाओं पर ध्यान देना चाहिए। तो पुस्तकों और परीक्षाओं पर ध्यान हमको बिल्कुल नहीं देना चाहिए, मतलब ऑप्शन के हिसाब से नहीं देना चाहिए। विशेषतः प्रयोगों पर ध्यान देना चाहिए तो ये भी नहीं होना चाहिए टीचर को। अभिभावकों के विचार को स्वीकार, यार पेरेंट्स के विचार को स्वीकार करके आप क्या करोगे? मान लो आप बच्चे को पढ़ा रहे हो आप, तो फिर आपको बच्चे के माता पिता के विचार कैसे हैं, इससे क्या ही लेना देना है। तो आंसर होगा वो हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए, जिसमें कि क्या है, हम बच्चों के दृष्टिकोण को स्वीकार करेंगे और उनका सम्मान देंगे, ठीक है। तो ये थे हमारे EVs के प्रश्न। बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।